दोस्तों, आज कुछ खास लेका आया हूँ आपके लिए, सिर्फ पांच मिनिट रोजाना करोगे और आपको उस लेबल का एनरजी मिलेगे आप सोच नहीं सकते आपकी रोग प्रतिरोग ख्यमता जितनी है उससे कम से कम तीन से चार गुना बढ़ जाएगे बहुत ही सिंपल टेक्णिक्स हैं, काफी सारे लोगों को पर्सनल लेबल पे जो लोग मेरे से मिलते हैं उनको बताया हूँ और लोग करते हैं, सबको फायदा होता है हमारी जो हाथ है ना कई बार हमारी आदत है हम लोग ऐसे भी मुठी-मुठी करते हैं मगर हमें यह पता नहीं है कि यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है तो हमारे सरीर के अंदर क्या होता है यह मुठी जब बंध होती है और खुलती है तो किस लेवल का चंजेस हमारे सरीर में होता है किस तरह का chemical reactions हमारे अंदर होता है कौन से hormones हमारी अच्छी सिक्रेशन होती है और कौन सा बुरा चीज हमारा कम हो जाता है चाहे हो depression हो anxiety हो stress हो एक साधार जिवाद है हम लोग ऐसे ही बैटके भी कई लोगों के आदत है ऐसे मुठी-मुठी करते रहें कभी हाथ अकड़ने के जैसे लगता है कभी कुछ लगता है हम लोग ऐसे मुठी बंद करते हैं और खोलते हैं तो दोस्तों बहुत सिंपल तरीका है यह जब आप मुठी बंद करते हो न तो खास करके राइट मुठी जब आप बंद करते हो इस तरीके से तो इसमें आप देख लो पहले अपनी इंडेक्स फिंगर को यह इंडेक्स फिंगर जहां टच होती है उसको एडेनल ग्लैंड कहा जाते है जो खास करके हमारा ब्लैड सर्कुलेशन ब्लैड प्रेशर को कंट्रोल करता है मीडिल फिंगर जहां हमारी टच होती है राइट हैंड की बात ही बता रहा हूं तो वह सीधे किड्नी के रिफ्लेक्शन एरिया को टच करता है रिंग फिंगर हमारी जहां टच होती है वो सीधे pancreas के reflection area को touch होता है। उसका जहाँ nerve end है उसको touch करता है। And little finger जहाँ touch होती है वो आपका liver कहलाता है। Right side और left side में सिर्फ एक ही चीज का अंतर है, वो right में है आपका liver, left में है आपका heart. Left का little finger जहाँ पे touch होती है, that is equal to the heart. याने अगर हमने इस तरीके से मुठी बंद करते हैं और खोलते हैं, तो हमारा index finger टच कर गया आपका adrenal gland, middle finger जहाँ touch हो गया वो आपका kidney हो गया, और ring finger जहाँ touch हो गयी वो आपकी pancreas हो गया, और little finger जहाँ touch हो गयी वो आपका liver हो गया। इधर उसी तरीके से यह adrenal gland जहाँ बीपी पॉइंट हो गया, इधर आपका kidney पॉइंट हो गया, यह आपका pancreas जहाँ डाइबेटिस के लिए हो गया, और यह आपका little finger जहाँ touch हो हाट का हो गया। अब सवाल यह है कि हम इसका प्रयोग कैसे करें थेरापिटी के लिए, अपने लिए सिर्फ 5 मिनिट, आप किसी भी जगा पे बैठ लीजे, चाहे चैर में हो, बेड पे हो, या फिर आसन डालके नीचे बैठ ले, जहां आप comfortable हो, जिस हालत में भी आप हो, दिन में एक या द दो बार, 5-5 मिनिट, मुठी बंद करना है, सांस लेते हुए, और टाइट करके रखना है, एक दो सेकंड फिर इसको खोलना है, फिर से इसे मुठी बंद करनी है, और फिर इसको खोलनी है, थोड़ा टाइट करके दबाईए जिससे की, जो पॉइंट है, वो स्टिमलेट हो स पॉइंट जो है वो थोड़ा दबे फिर एक दो सेकेंड रोकनी है और इसको खोलनी है इस तरीके से मुठी बंद करनी है और खोलनी है याने आपके मुठी के अंदर आपका अच्छा स्वास्तिय चुपा हुआ है बस दबाओगे वो निकल आएगा आपकी एनरजी आपके मु हमारी को दूर करने की ख्यमता मुठी के अंदर बंद है बस टाइट करें और फिर ओखोल के बाहर आएगा आपकी ब्यूटी आपके मुठी के अंदर है टाइट करिए दो सेकेंड रोकिए फिर इसको खोलिए याने जैसे खोलोगे आपके अंदर खुद को फील होगा कि एन सास जरूर लो और जब मुठी खोलते हो तो सास बाहर निकालो इस तरीके से याने सास लिये मुठी बंद किये सास छोड़े मुठी खोल दिये दोस्तों पांच मिनिट आप इस तरीके से करना है और आप देखोगे डे बाई डे आपके अंदर चंजेस आते जाएगा जिसको ब्लड पेशर है जिसको किड्नी का प्रावलेम है जिसको आपका डाइवेटिस है जिसको लिवर में को प्रावलेम है जिसको हाट में प्रावलेम है उनके लिए तो ये पुरा रामबान है जिनको नहीं है उनको जिन्दे की भरी बिमारी कभी होगा नहीं अगर आपका हाट लीवर और आपका किड्नी एडेनल ग्लैंड पैंक्रियाज ये सब बढ़िया रहा तो आप और क्या चाहिए जीवन में तो बहुत ही छोटा बात थी मगर इसकी रेजल्ट जो है बहुत जबरदस्त है उम्मीद करता हूँ आप इसको अमल में लाओगे डेली रेगुलर पैक्टिस करोगे इसका फाइदा आपको जरूर होगा और इस बात को गांड बना लीजिए फाइदा होना तै है थैंक्यू भेरी मुझ